Hello guys, welcome back to my channel. So in this video हम ये फूड ऑर्डरिंग वेबसाइट बनाने वाले हैं। मैंने जैसे लास्ट टाइम ई कार्ड बनाया था जो सिर्फ मोबाइल पे वर्क करता है, बट इसकी ये वेबसाइट है फुल्ली वर्किंग और WordPress पे है, जस्ट थीम इंस्टॉल करना है, बट इसमें कस्टमाइजेशन बहुत करने पड़ते हैं। लास्ट टाइम जैसे रियल एस्टेट का बताया था, उसमें कैसे ड्रैग एंड ड्रॉप बहुत ही ईजी था, बट ये थोड़ा ओल्ड वर्जन है मेरे पास, इसलिए इसमें थोड़ा मेन्यू बार एंड ऑल सब आपको कस्टमाइज़ करना पड़ेगा, बट बहुत ही अच्छा यूआई है इसका। आ, ये जो साइट है ये तो मीन्स थीम प्रोवाइडर की है, इसे फुल फुल्ली कस्टमाइज है। सो आप आ, ऐसी कुछ बना सकते हैं एट द एंड. सो मैं दिखा देता हूँ, सभी आपको पेमेंट गेटवे का वगैरह ऑप्शन मिल जाता है WooCommerce की तरफ से, और यहाँ पे कुछ इस तरह से direct bank transfer, cash on delivery, और इसके बाद जो भी आप पेमेंट गेटवे सिलेक्ट करेंगे वो भी आ जाएगा। सो इसका ऐप भी अवेलेबल है, मैं यहाँ पे इवेंट टू मार्केट पे दिखा देता हूँ एक बार। मैंने बहुत सर्च किया फॉर लेटेस्ट वर्जन बट नहीं मिला, uh, इसलिए मेरे पास जो पुराना वर्जन अवेलेबल है वही मैं दे रहा हूँ। सो ये फोर्टी नाइन डॉलर पे यहाँ पे अवेलेबल है। अगर आपको प्रोफेशनली करना है सो आई विल रिकमेंड कि आप बाय कर लीजिए, बट आपको अगर लोकली काम करना है सो आप इसे फ्री वाला जो मेरे पास वर्जन मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। और इसका मोबाइल ऐप भी आता है, वो बहुत, वो ऑलमोस्ट टेन डॉलर में कुछ तो मिल जाता है। आ, उसकी भी मैं लगे तो यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, यहाँ पे अगर आप सर्च करेंगे नॉर्मली तो आपको मिल जाएगा, बट ये पेड है और मैं जो फ्री में आपको प्रोवाइड करूँगा उसमें आपको थोड़ा कस्टमाइजेशन करना पड़ेगा। सो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो लास्ट टाइम मैंने कहा था डीएनएस कैसे कॉपी पेस्ट करना है वो शो करूँगा। सो यहाँ पे मैं गोडैडी पे आ गया हूँ, मैंने डोमेन यहाँ से बाय किया था। सो ये मेरा डोमेन है, इस पर क्लिक करता हूँ। और आप जो भी सर्विस प्रोवाइडर यूज़ मीन्स जहाँ से भी आपने डोमेन बाय किया होगा, अगर अभी तक आपने किया नहीं तो मैं रिकमेंड करूँगा आप यहाँ से हीरो होस्टी से करो, ताकि आपको लिंक करने में बहुत ईजीली लिंक हो जाए और बहुत चीप अवेलेबल है यहाँ पे। सो ऑलमोस्ट प्राइस तो सेम ही होती है डोमेन की हर जगह पे, अगर अवेलेबल रहा तो वो वही प्राइस में प्रोवाइड करते हैं। सो यहाँ पे मैनेज डीएनएस का ऑप्शन है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं चेंज का ऑप्शन है और यहाँ पे जो हीरो होस्टी का है आ, मैंने पुट किया हुआ है। सो मेरा लिंक हो गया। जैसे आप चेंज पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा एडिट करने का, और जस्ट आपको यहाँ पे एम्प्टी रहेगा, आपको ये वाला नेम सर्वर जस्ट ऐड करना है और यहाँ पे सेव पे क्लिक करना है। और अगर आपने अभी तक बाय नहीं किया है डोमेन तो यहाँ से रजिस्टर डोमेन में जाके आप बाय कर सकते हैं। मैंने ये लास्ट टाइम दिखाया था कैसे बाय करना है, तो सो बहुत ही ईजी स्टेप है, जस्ट आपको फॉर्म फिलअप करते जाना है और ये बाय हो जाएगा। और यहाँ से आप सर्विस में चेक कर सकते हैं, आप अगर आपको आपके पास डोमेन है तो आप यहाँ से जस्ट होस्टिंग बाय कर सकते हैं। सो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएंगे, आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं यहाँ पे और ये बाय कर सकते हैं।
और अगर आप मंथली पैक लेते हैं तो यहाँ पे आपको देख सकते हैं ऐसे नोटिफिकेशन आता है जब भी आपका मंथ एंड मीन्स एक्सपायर होने वाला हो होस्टिंग। सो उससे पहले ही आप ये पे कर सकते हैं और आपके साइट को डाउन होने से बचा सकते हैं। सो मैंने WordPress इस पर इंस्टॉल कर लिया है और ओपन कर लिया है। सो मैं एक बार शो कर देता हूँ वेबसाइट। सो कंप्लीट स्टॉक है अभी तो। सो, कुछ भी नहीं है वेबसाइट पे। अभी हम थीम्स में जाएंगे और थीम्स अपलोड करेंगे। सो, ये फर्स्टली डिलीट कर देता हूँ मैं जो भी अनवांटेड थीम्स है उसे, और यहाँ पे ऐड न्यू पे क्लिक करते हैं और अपलोड थीम पे क्लिक करते हैं। सो, ये फाइल है, मैं प्रोवाइड कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में। सो, आपको इसमें जाना है और यहाँ पे मेन थीम में जाना है। इसमें मैंने प्लगइन भी है और डेमो डाटा भी है, बट आप जैसे ही थीम इंस्टॉल करते ही आ जाता है। बट अगर नहीं आए इनकेस तो आप आ, फिर से इसे ले सकते हैं। सो मैं अभी शो कर देता हूँ कैसे डाटा डेमो इंपोर्ट करना है। सो यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक कर दिया मैंने, वेट करते इसे इंस्टॉल होने का। सो यहाँ पे इंस्टॉल हो गया है। यहाँ पे एक्टिवेट पे क्लिक कर दे और जो भी प्लगइन यहाँ पे शो होंगे वो एक बार इंस्टॉल कर लेते हैं। सो अभी के लिए मैं ये डिसेबल कर देता हूँ, या फिर आप इससे ही जा सकते हैं डायरेक्टली ये इंस्टॉल कर लेंगे। सो स्टार्ट पे क्लिक करता है कर दो और यहाँ पे और यहाँ पे आपको इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। सो ये डेमो जो थीम है वो इंस्टॉल कर लेंगे और उसके बाद प्लगइन्स भी हम इंस्टॉल कर लेते हैं। तो यहाँ पे सभी लिस्ट आ गई है प्लगइन्स की। तो जस्ट हमें इंस्टॉल पे क्लिक करना है। सो ये बहुत इजीली हो जाता है ये विजार्ड के थ्रू, या फिर आप मैन्युअली भी कर सकते हैं, बट ये इजी मेथड है। और इसमें अगर कोई प्लगइन्स रह जाता है तो आप उसे सेपरेटली इंस्टॉल कर सकते हैं वैसे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कॉन्टैक्ट फॉर्म सेवन जो है वो इंस्टॉल नहीं हुआ है सही से। सो बाद में हम इसे इंस्टॉल कर लेंगे। फॉर now इसे होने देते हैं, जैसा ये जितने भी इंस्टॉल हो रहे होने देते हैं। उसके बाद जो भी एरर आता है बाद में हम ये फिक्स कर देंगे। सो, यहाँ पे सभी प्लगइन इंस्टॉल हो गए और यहाँ पे ये WooCommerce का साइमन सेटअप पेज है। सो हम इसे अभी के लिए स्किप कर दे और यहाँ पे नो थैंक्स पे क्लिक करते हैं और बाकी डेमो इंपोर्ट कर लेते हैं। अपीयरेंस में आपको थीम सेटअप का ऑप्शन मिल जाएगा और यहाँ पे फिर से स्टार्ट पे क्लिक करते हैं, नेक्स्ट, और इस बार हम ये स्किप करेंगे और इंपोर्ट कंटेंट का आपको ऑप्शन मिल जाएगा यहाँ पे। सो यहाँ पे जस्ट इंपोर्ट पे क्लिक कर देना है। सो अभी हम देख लेते हैं कैसी साइट है। तो तो आप देख सकते हैं कुछ भी कंटेंट नहीं इस पर, जस्ट लेआउट आ गया यहाँ पे। सो अभी ये इंपोर्ट होगा, उसके बाद सभी जो प्रोडक्ट्स हैं सब वो आ जाएंगे। सो वेट करते ये होने का तो थोड़ा टाइम लेता है, यहाँ पे आपको वेट करना है। सो यहाँ पे हंड्रेड परसेंट हो गया ये अभी, और यहाँ पे हम व्यू सेट कर सकते हैं या फिर रिटर्न टू डैशबोर्ड भी कर सकते हैं। और यहाँ पे हम पेज रिफ्रेश कर लेते हैं। सो कंप्लीट साइट यहाँ पे लोड हो जाएंगी। सो आप देख सकते हैं कंप्लीट साइट लोड हो गई है, जैसी मैंने पहले यहाँ पे शो की थी डेमो में।
बट यहाँ पे प्रोडक्ट शो नहीं हो रहे। यहाँ पे हम शॉप में अगर चेक करेंगे तो यहाँ पे प्रोडक्ट शो हो जाएंगे। आई थिंक अभी तक आया नहीं है यहाँ पे। सो एक बार फिर से रिफ्रेश कर दें। सो यहाँ पे शो कर रहे हैं फ्रूट एंड वेजिटेबल्स में। सो मैंने कहा था ये थोड़ा इसमें कॉम्प्लिकेटेड है, मीन्स थोड़ा आपको ज़्यादा कस्टमाइजेशन करनी पड़ेगी अकाउंट में। सो यहाँ पे माय एड माय अकाउंट में आप देख सकते हैं एडमिन है, एडमिन इंटरफेस भी दिया है। सो यहाँ पे ऑर्डर्स भी शो करेंगे अगर ऑर्डर्स आए तो। यहाँ पे साइन अप का और साइन इन का भी ऑप्शन है। सो ये पेज आपको बनाना पड़ेगा। अभी के लिए तो ये शो हो रहा है, बट आपको जब भी वर्क करना है तो ये पेजेस बनाने पड़ेंगे। सो ये होम में शो नहीं कर रहा है प्रोडक्ट। सो आपको WordPress ओपन करनी है और यहाँ से आप इसे ऐड कर सकते हैं पेजेस को। यहाँ पे पेजेस का ऑप्शन है, सॉरी। सो यहाँ से हम पेज को एडिट कर सकते हैं जो भी होम पेज है उसे। सो इस तरह से आप ये कस्टमाइज़ कर सकते हैं। यहाँ पे सभी थीम का अपीयरेंस में आपको कस्टमाइज थीम का ऑप्शन मिल जाता है, थीम ऑप्शन सॉरी। सो यहाँ से भी आप लेआउट वगैरह चेंज कर सकते हैं, यहाँ का आइकन और सब कुछ यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। सो इसका कस्टमाइजेशन का अगर आपको वीडियो चाहिए होगा तो नीचे कमेंट कीजिए, मैं ट्राई करूँगा उसे भी बनाने का। और ये आप देख सकते हैं यहाँ पे एक प्लगइन मैंने कहा था जो रह गया है इंस्टॉल करने का, वो आप यहाँ से फिर से कर सकते हैं। सो जस्ट इंस्टॉल पे क्लिक कर दे, तो ये हो जाएगा। और अगर नहीं हुआ तो मैंने जो फाइल दी है उसमें सभी प्लगइन है, आप वहाँ से अपलोड करके प्लगइन इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। सो आज के वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching, see you in next video.